नमश्कर दोस्तो स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में जियां दोस्तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार प्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर अधिर रंजन चोधरी ने संसदिय समीति के सामने माफी मांगी लोगसबा से सस्पेंशन हटेगा सदन में पीम मोधी पर टिपनी की थी जिया दोस्तो लोगसबा की विशशदिकार समीति ने कांग्रेस सांसद अधिर रंजन चोधरी पर लगाएगे सस्पेंशन को हटाने का एलान किया है न्यूज अजनसी पीटी आई के मुताबित विशशदिकार समीति के सामने पेश ओकर कांग्रेस नेता अधिर रंजन चोधरी ने माफी मांगी और कहा कि वे किसी की भावनाओं को आद करना नहीं चाहते थे पीम मोदीर पर टिपनी को लेकर उन्हें 11 अगस्त को मांसुन सत्र के आखरी दिन लोगसबा से सस्पेंड कर दिया गया था इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर राजस्तान के मुखे मंतरी बोले जुडिस्टरी में भयांकर ब्रस्टाचार कई वकील जो लिखकर ले जाते हैं वही जज्जमेंट आता है जिया दोस्तों राजिस्तान के मुख्य मंत्री अशो गैलोत ने कहा है कि आज जुडिस्री में भयंग कर ब्रस्टाचार हो रहा है मैंने सुनाए कि कई वकील तो जज्ज्मेंट लिखकर ले जाते हैं वही जज्ज्मेंट आता है जुडिस्री के अंदर यह क्या हो रहा है चाहे लोवर्ड जुडिस्री हो या अपर हालात गंबीर है देश्वासियों को सोचना चाहिए गेलोत जेपुर में मीडिया से बाचित कर रहे थे उन्होंने कहा कि भाजपाविदाएक केलास मेगवाल ने केंद्रिय कानून मंत्री अरजुन राम वेगवाल पर जो आरोप लगाये हैं वो सही है मुझे मालूम पड़ा है कि उनके वक्त बहुत बड़ा करप्शन हुआ था उसे दबा दिया गया इन लोगोंने हाई कोट से इस्टे ले रखा है इन्होंने किसी की परवाहा नहीं की हम तो कभी किसी के पीछे पढ़ते नहीं हैं जुडिश्री, RPSC, SB में कभी इंटरफेर नहीं किया मैंने जीवन में कभी इन सस्ताओं के काम में हस्त शेप नहीं किया न कभी करना इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार उद्धव ठाकरे बोले गेस स्लेंडर सस्ता होने की वज़ा है इंडिया अलायंस से दावा सरकार आगे चलकर फ्री स्लेंडर भी देगी पवार ने कहा हम बदलाव के लिए साथ हैं जिया दोस्तो विपक्षी गटमंदन इंडि कल से शुरू होगा चुनाओं में परिवर्तन के लिए विकल्प जरूरी है हमारा बरोसाए की देश को एक बढ़िया विकल्प मिलेगा सिवसेना गिनेता उद्धव ठाकरे ने कहा कि हमारा अगटबंदन बनते ही सरकार ने गेस के दाम कम कर दिया है देखते जाएए आगे के पास मोदी के अलावा कोई विकल्प नहीं है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार मांत्र साथ मिनेट में कैंसर का इलाज ऐसा करने वाला इंगलेंड पहला देश पेश करने जारा है चमतकारी इंजेक्शन जिहां दोस्तो ब्रेटेन की सरकारी रास्टिय स्वास् इंगलेंड यानि की नेशनल हेल्थ सिस्टम इंगलेंड ने मंगलवार को कहा कि इम्मुनियो थेरेपी एटे जोली जुमाब से इलाज कराने वाले सेकलो रोगियों को तोचा के नीचे इंजेक्शन दिया जाएगा इससे केंसर टीमों को इलाज के लिए और अधिक समय मिल पाएगा वेस्ट सफोक एनेजस फांडेशन ट्रस्ट के सलाकार ओक्निकोलोजिस्ट डाक्टर एलेक्जंडर मार्टी ने बताए कि इस मंजूरी से न केवल हमें अपने मरीजों की देखबाल में मदद मिलेगी बल्कि इससे हमारी टीम को दिन भर में अधिक से अधिक चंद्रियान रोवर ने आज सुबह विक्रम लेंडर की तस्वीर किलिक की रोवर पर दो नेविगेशन केमरे लगे हैं जिनसे ये फोटो किलिक की गई है इसमें विक्रम लेंडर पर लगा पैलोड चास्टे सतय पर ड्रिलिंग करता दिख रहा है ये पैलोड सतय और गहरा पाई में तापमान मापता है चंद्रियान तीन का लेंडर तेविस अगस्त को शाम 6 बजगर 4 मिनट पर चंद्रमा पर उतरा था इसके बाद रोवर बाहर आया था इसरो ने लेंडिंग के करीब 14 गंटे बाद लेंडर के लेंडर के रोवर से बाहर आने की पुष्टी की थ चंद्रमा की सरफेस पर अलुमीनियम, केल्शियम, आईरन, क्रोमियम, टाइप, टाइटेनियम की मुझूदगी का भी पता चला है इसके लावा चांद की मिट्टी में मैगनीज, सिलिकॉन और ऑक्सिजन भी मुझूद है जबकि हाइडरोजन की खोज जारी है यानि की चंद्रमा की सरकार को बुनियादी ढाचे का निर्मान करना होता है तो और एसी नीतियां बनानी होती है जिनसे लोगों के लिए भारत में निवेश करना या वैवसाई चलाना आसान हो सके उन्होंने विपक्षपर परोक्ष रूप से कटाक्ष भी किया और कहा कि बुनियादी ढाचे और व्यापार को अवरुद करने वाले लोग रोजगार भी अवरुद करते हैं इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार आदित्य एलवन मिशन के इंटरनल चेक पूरे 2 सितंबर को श् SLV XL रोकेट के जरिये 2 सितंबर को सिरी हरिकोटा के 37 दवन स्पेस सेंटर से सुबह 11 बज़ कर 50 मिनट पर लॉंच किया जाएगा ये करीब 4 महीने में प्रतवी से 15 लाग किलोमेटर दूर लैंग रांजे पॉइंट वन यानि कि L1 पॉइंट पर पहुंच जाएगा दोस्तो अगली बड़ी ख़बर मनीपूर हिंसा अब 27 केस CBI के पास इनमे 19 मामले 12 पर हत्या चार के संदिक्दों और पीड़ेतों से पुश्टाज जारी जियां दोस्तों मनीपूर हिंसा के 27 केस अब CBI के पास सेन में महिलाओं कर अत्या 4 से जुड़े 19 मामले हैं इसके अलावा जांच अजनसी के पास थानों से हत्यार की लूट से जुड़े 3 और हत्या के 2 मामले भी है न्यूज एजनसी पीटी आई ने सुत्रों के हावाले से बताये कि CBI अफसरों के जांच जारी कर जारी है उन्होंने कई संग्दिक्दों और पीड़ों से पुश्टाज किये मनिपूर में 3 मई से कुकी और मैतई समुदाई के बीच जारी हिंसा में अब तक कुल 160 से जादा मोते हो चुकी है हजार से जादा लोग गायल हुए हैं CBI पर पक्षपात का आरोब भी लग सकता है कि वो एक समुदाई से मिली हुई है ऐसे में बैहत गंबीरता के साथ आगी की जाच की जारी है इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार शरत पवार का बड़ा बयान मायावती का बिजेपी के साथ चल रहा है कि मायावती का बिजेपी के साथ डायलोग जारी है वे उद्दव ठाकरे के साथ महाविकास अगारी नेताओं की एक प्रेस कॉन्फरेंस में बोल रहे थे पवार का यह बयान ऐसे समय आया है जब बहुजन समाज पार्टी की पार्टी की अध्यक्ष मायावती ने एलान किया है इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार 75 साल में पहली बार साथी पहुची इसराइली फ्राइट जेदाहा में इमर्जेंसी लेंडिंग पैसेंजर बोले हम शोट्स में थे कुछ देर तो डर लगा जियां दोस्तों इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेत्यानियू ने साओधी सरकार का शुक्रिया अदा किया इसकी वज़ाई है कि सुमवार रात एक इसराइली फ्राइट को साओधी सरकार ने जेदाहा एरपोर्ट पर इमर्जेंसी लेंडिंग की मंजूरी दी थी इस दोरान 128 इसराइली नागरिकों ने इस शहर की एक होटल में राद गुजारी थी 2014 में इसराइल एक अलग मुल्क बना इसके बाद यह है पहली बार है जब पब्लिकली कोई इसराइली फ्लाइट साओधी अरब में लेंड हुई है अनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है बाद में कुछ पेसेंजर्स ने माना कि उन्हें साओधी में लेंडिंग करते वक्त डर लग रहा था एर सेक्षल्स के एक प्लैन ने सुमवार दोपर सेक्षल्स से इसराइल की एड्मिनिस्ट्रिशन केपिटल तेल अविव के लिए उडान भरी थी इस दुरान एरक्राफ के इलेक्ट्रिकल सिस्टम में फाल्ट आ गया इससे इंजन फैल होने का खत्रा भी था इस वजह से ज एक प्रदान मंतरी मोदी से बयान देने की मांग की है सुमवार को चीन ने एक नया नक्षा मानक नक्षा जारी किया इन में अकसाई चीन जिस पर उसने 1962 में युद्ध में कबजा किया था और रोना चल प्रदेश जिर्परवाय दक्षण का दिबद के रूप में दावा करता है उसे अपने शेत्र के इससे के रूप में दिखाया है मैप में समपूर्ण दक्षन चीन सागर को भी चीन के इससे की रूप में दिखाया गया है जैसा की पिछले संस्क्रण में दिखाया गया था इस पर दोस्तो राहूल गांदी ने करनाटेक के लिए रवाना होते समय कहा कि परदान मंतरी को इस बारे में कुछ कहना चाहिए इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार केलाश मेगवाल के आरोपों पर केंद्रिय मंत्री अरजुन राम वेगवाल का पलटवार बोले टिगिट नहीं मिल रहा होगा। इसलिए वह कांग्रिस की ओर जा रहे हैं और मेरी आलोचना कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तो जानें अगली बड़ी खबर लेकिन उससे पहले मेरी आप से चोटी सी रिक्वेस्ट है। तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबार। सेंसेक्स ग्यार अंक की तेजी के साथ 65,087 पर बंद जियो फाइनेंशियल निफ्टी का टॉप गेनर रहा। जी हां दोस्तो शेर बाज़ार में बुद्वार को फ्लेट कारोबार देखने को मिला। सेंसेक्स ग्यार अंक की तेजी के साथ 65,087 के सतर पर बंद जुआ। वहीं निफ्टी में 4 अंक की तेजी देखी गई है। 19,347 के सतर पर बंद जुआ। सेंसेक्स के 30 शेरों में से 16 में तेजी और 14 में गिरावर देखने को मिली। वहीं दोस्तो जीओ फाइनेंशियल सर्विसेज का शेर 5 प्रतिशत के अपर सर्किट के साथ बंद हुआ जो निफ्टी का टॉप गेनर भी रहा। जीओ फाइनेंस का बहु दोस्तो अब NAC पर 231.25 पहुँच गया है। वहीं दोस्तो बात करें निफ्टी 50 के टॉप गेनर स्टॉक्स और टॉप लूजर स्टॉक्स की। तो दोस्तो निफ्टी 50 के टॉप गेनरस में जीओ फाइनेंशियल टटाइ स्टील और मारूती सुजु की रहे। कि गत्ति अगस्त और एक सितंबर को आईज़त की जाएगी संजे रावत ने कहा कि इस मीटिंग में छे राजु के मुखे मंत्री और सभी नेता जो बैंगलूरू और पटना में आये थे वो सभी आएंगे बेठक में 28 दलों के नेता शामिल होंगे कुछ नेता आज आज आग मुश्किल चार दिन बाद अब यहां दिखाएंगे जलवा जिया अंदोस्तो हाली में विश्व चेंपियंशिप बने नीरज चोपला गुरुवार को प्रतिश्टिट डाइमंड लीग मीट में नामीक लाडियों के बीच पुरुशों के भाला फैंक इस प्रतिस पता में अजय लए बरकरार रखने की कोशिश करेंगे चोपलाने रववार को बुड़ा पैस्ट मठ्यासी पॉंट 17 मिटर की थ्रों के साथ अपना पैला विश्व चेंपियंशिप खिता उन्होंने 2022 में रजत पदक जीता था चेक गंडराजे के विश्व रिकोर्ड दारक जोन ज जीता जबकि 1935 में और 2001 में विश्व चेंपियंशिप का खिताब जीता थोर किलिंट्स ने 2008 ओलंपिग और 2009 विश्व चेंपियंशिप में श्वन पदक जीता 25 वर्सीय चोपला इस सतर में अजय रहे हैं उन्होंने विश्व चेंपियंशिप की जीत से पहले दोहा और पूरो अमेरिकी राश्पती डोनाल टरंप ने जो बाइडन पर तीखा अमला करते हुए उन्हें गूंगा पागल और नकारा बताया है टरंप ने कहा है कि अमेरिकी राश्पती पागल हो गए है और देश को तीसरे विश्व युद्ध की और ले जा रहे हैं राइटर्स क के कारण थीसरा विश्व युद्ध छिड सकता है डोनाल टरंप 2024 के राश्पती चुनाओ में हिस्सा ले रहे हैं और वो 2020 के राश्पती चुनाओ में गड़बड़ी करने के मामले में कोर्ट ट्राइल का सामना भी कर रहे हैं दोस्तो 2020 के चुनाओ परिणमा को पलटने के प्रियास से जुड़े 13 आरोपों का सामना करते हुए टरंप ने 26 अगस्त को खुद को जोड़ जिया के अधिकारियों के सामने सरेंडर किया था। फोटो लिया जाता है टरंप के सरेंडर के बाद यह शब्द सोशल मीडिया पर लगाता ट्रेंड में है। दोस्तो बताया जा रहा है कि वे बीती राथी जमू के कटरा पहुँचे। पठान की रिलीज के वक्त भी शारु खान विश्रो देवी पहुचे थे। उस वक्त फिल्म के एक गाने बेशरम रंग पर काफी विवाद हुआ था। वीडियो में देखा जा रहा है कि शारुख खान के सुरक्षागार्ड लोगों से फोटो लेने से मना कर रहे हैं उनके आसपास भीड़ देखी जा सकती है। दोस्तो रिपोर्स के मुताबिर शारुखान मंगलवार रात साड़े 9 बजे कटरा पहुचे उन्होंने कुछ देरे कि स्थानी ओटल में आरहम किया। इसके बाद करीब 11 बजे मंदिर पहुच कर दर्शन किये। भारतिय समय के अनुसार या है इवेंट रात साड़े 10 बजे शुड़ो होगा जिसकी लाइव इस ओनलाइन स्ट्रीमिंग होगी। इस इवेंट में आईफोन 15 सिरीज के साथ एपल वोच सिरीज 9 और एपल वोच अल्टरा 2 भी लॉंच कर सकती है। इवेंट में कौन-कौन से प्रोडेक्ट लॉंच किये जाएंगे इसके बारे में कमपनी ने ओफिशली तोर पर कोई भी जानकारी नहीं दी है। वहीं दोस्तो एपल वंडरलस्ट इवेंट में कमपनी iOS 17 ओपरेटिंग सिस्टम के रोल आउट की डेट भी अनाउंस कर सकती है। iOS 17 के फीचर कमपनी ने तीन महीने पहले WWDC 23 इवेंट में अन्वील किये थे। iOS 17 में Live Voice Mail Transmission FaceTime Message Record करने की Ability Personalized Contact पोस्टर जैसे फीचर्स मिलेंगे। इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार अविता बच्चन को राखी बांधने पहुँची बंगाल सीम ममता बैनर जी जलसा के बाहर गाडियों को काफिला सीम को सी ओफ करने आई एश्वर्या और आराध्या। जया दोस्तो पश्रिमंगाल की मुख्य मंतरी ममता बैनर जी अविता बच्चन से मिलने उनके बंगले जलसा पहुँची ममता बिगबी को राखी बांधने पहुँची बताया जारा आई कि अविता बच्चन ने ममता बैनर जी को अपने घर चाय पर बुलाया था महाराष् इंडिया की मीटिंग हो रही है इसी में शामिल होने ममता मुंबई पहुँची है दोस्तो आपकी जानकारी के लिए पता दें पिछली साल कुलकता में एक इवेंट के दोरान ममता ने अविता बच्चन को भात रतन देने की मांग थी अभिता बच्चन की पत्नी और राजस बासांसद जया बच्चन से भी ममता बैनर जी के अच्छे संबंद हैं वहीं दोस्तो इंडियन नेशनल डवलाप्मेंट इंक्लूजिव अलाइंस की तीसरी बेटे किगत 30 अगस्त से एक सितमर के बीच बुंबई के ग्रांड हैयाथ होटल में होगी इसी के सिलस्रे में ममता बैनर जी बुंबई आई थी और बुंबई आते ही उन्होंने अपने मूँ बोले भाई अविता बच्चन को राखी बांधने उनके घर पर भी वो गई इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार इश्यकप 2023 बाबराजम ने 19 वश्य तक जलकर बनाया अदबुद रिकोड अमला कोली जैसे दिगज रहे गए बहुत पीछे जिए दोस्तो इश्यकप के पहले मुकाबले में पाकिस्तान के सामने नेपाल की चुनोती है इस मुकाबले में पाकिस्तान के कपतान बाबराजम ने टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया पहले बल्ले बाजी करने उतरी पाकिस्तान ने 50 ओर में 6 विकट पर 342 रन बना डाले वहीं दोस्तो पाकिस्तान ये गपतान बाबर आजम ने एक बड़ा रिकोर्ड भी अपने नाम कर लिया है नेपाल के खिलाब बाबर आजम ने अपने बंडे करियर का 19 वा शतक जड़ा बाबर आजम ने 102 पारियों में 19 वी बार शतक का आंकड़ा पार किया है इस तरह बाबर आजम सबसे कम पारियों में 19 शतक लगाने वाले बल्लेबास बन गए है वहीं इस फैरिस्त में दूसरे नंबर पर साउथ अफरिका के पूर्वे दिग्गस बल्लेबास हाशिम अमला है हाशिम अमला ने 104 पारियों में 19 शतक बनाये थे तो दोस्तो यह तियाज की तमाम बड़ी खबर हैं इसके बाद दोस्तो बारी आती है आज के माइंड की उज़ कुशन की जीहां दोस्तो एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सर्प्राइस गिफ्ट हमारे यूटिब चैनल की ओर से तो दोस्तो आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है गुजरात की राजदानी कौन सी है जीहां दोस्तों घर आप जानते है गुजरात की राजदानी कौन सा शेहर है तो जल्सटो आपका जवाब कता एकडम सarna चुन जाते हैं लगज़िद्धा की रूप मैं